कि अपना एक ऑटो पे का mandate create करना होगा। तो अपने ऑटो पे का सबसे पहले एक mandate create कर लीजिएगा। तो mandate create करने के लिए यहाँ पर मिलेगा क्विक एस I P और आप इस पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर मिलेगा ऑटो पे सेटअप रिक्वायर्ड और आप इस पर क्लिक करिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा setup auto pay for this S I P यानी कि एस I P debit, और यहाँ पर मिलेगा कंटिन्यू और आपको इस पर क्लिक करना होगा। अब आप अपना एस I P का auto pay mandate किस तरीके से क्रिएट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर मिलेगा मेड फॉर एक्टिवेशन, आप इस पर क्लिक करिएगा। आप अपने यूपीआई ऐप से करना चाहते हैं या डेबिट कार्ड से या नेट बैंकिंग से, तो हम यहाँ पर नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं। अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो एटीएम कार्ड से भी आप कर सकते हैं। अगर आप फ़ोन पे गूगल पे से करना चाहते हैं तो आप फ़ोन पे गूगल पे से भी आप कर सकते हैं अपना यूपीआई डाल के। तो हम यहाँ पर नेट बैंकिंग पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद नीचे मिलेगा कंटिन्यू का ऑप्शन और हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे हमें रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा हमारे बैंक के नेट बैंकिंग एप्लीकेशन पर। जैसे कि हम SBI use करते हैं तो हमारे सामने SBI का नेट बैंकिंग ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा आप वेट करिएगा, अभी आपको यहाँ पर दिखाई देगा, देख लीजिएगा। अब यहाँ पर हमसे यूजर आईडी और हमारा पासवर्ड हमसे पूछा जाएगा, तो यहाँ पर हम अपना यूजर आईडी और पासवर्ड इंटर कर लेते हैं। जैसे हम अपना यूजर नेम और पासवर्ड इंटर करेंगे हमारे सामने आ जाएगा लॉगिन। हम फिर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। जैसे हम लॉगिन पर क्लिक करते हैं हमारे सामने एक नेक्स्ट पेज निकल कर आ जाएगा इस तरीके से। अब यहाँ पर मिलेगा आपको I agree accept करने का ऑप्शन और आपको फिर एक्सेप्ट पर क्लिक करना होगा। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे। नीचे की तरफ आने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा एक्सेप्ट करने का ऑप्शन और यहाँ पर आपको फिर एक्सेप्ट पर क्लिक करना होगा। जैसे आप एक्सेप्ट पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आप यहाँ से कर लीजिएगा कॉपी और उस ओटीपी को यहाँ पर आप इंटर कर देंगे। उसके बाद कंफर्म बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर दिखाई देगा ई मैंडेट सक्सेसफुली, यानी कि आपका ई मैंडेट सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है। यहाँ पर आपको कम से कम 10 सेकेंड का इंतजार करना होगा। आपके सामने फिर एक नया पेज निकल कर आ जाएगा। तो हमारे सामने अभी एक नया पेज निकल कर आ जाएगा, थोड़ा सा हम वेट करेंगे। तो आप यहाँ पर देख लीजिएगा हमारा जो ई मैंडेट है वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर आपको दिख जाएगा मैंडेट एक्सेप्टेड और यहाँ पर आपसे बोला जाएगा कि आप फिर से थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिएगा। जैसे आप इंतज़ार करेंगे हमारे सामने निकल कर आ जाएगा सक्सेस, जैसा कि देख सकते हैं। और यहाँ पर आ चुका है सक्सेस मैंडेट रेफरेंस नंबर आपका ये बन चुका है और आपका जो मैंडेट है वो क्रिएट हो गया है। अब आप यहाँ पर इन्वेस्ट नाउ यानी कि कोई भी एसआईपी आप चालू कर सकते हैं। अब आपको कोई भी परेशानी यहाँ पर नहीं मिलेगी। तो अब यहाँ से आ जाइएगा बैक या फिर आप गो टू डैशबोर्ड पर क्लिक कर दीजिएगा।